दोस्तों Rrb ntpc की एग्ज़ाम चल रही है और इस दौरान दोस्तों जो जीके है वो सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि आरआरबी के एग्ज़ाम में जो प्रश्न आ रहे हैं वो एकदम मतलब इजी लेवल बोल सकते हैं या फिर मॉडरेट लेवल बोल सकते हैं। और जिनका भी जीके अच्छा है वो बहुत ही अच्छा स्कोर कर सकता है। और दोस्तों इस टाइम पर मेरे बहुत सारे मित्र का कॉल आया कि भाई आप बताइए कि कौन सा टॉपिक पढ़ें कि जीके में अच्छा स्कोर हो। तो दोस्तों मैं आप सभी को बता रहा हूं कि जीके में कौन-कौन सा ऐसा सब्जेक्ट व कौन-कौन सा ऐसा टॉपिक है जिसको अगर आप पढ़ेंगे तो 40 में से आप बहुत ही अच्छा स्कोर कर पाएंगे। दोस्तों आप वीडियो को पूरा ध्यान से पढ़िएगा, पूरा ध्यान से देखिएगा और अगर अच्छा लगे तो लाइक मत कीजिए, हमको कोई लाइक का कोई ज़रूरत नहीं है। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अगर मैं इतना मेहनत से आपको बताऊंगा, इतना मेहनत से आपको पूरा चुन चुन के मैं एक ठो टॉपिक को अरेंज किया हूं, तो इसका फ़ायदा आपके मित्र को भी मिलना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिएगा, तो दोस्तों ये सिर्फ और सिर्फ जीके का है। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं मैथ का भी बना दूंगा कि मैथ में कौन-कौन सा जगह से टॉपिक से प्रश्न आ रहा है और किस लेवल का आपको पढ़ना है। तो दोस्तों आप लोग पूरा ध्यान से देखिएगा, आपको भटकना नहीं है, बस इतना ही पढ़ना है, भटकना नहीं है। और साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा बुक पढ़ने से आपका स्कोर ज़्यादा होगा। और मैं दोस्तों किसी का स्पॉन्सरशिप नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं ताकि आपका स्कोर बढ़े। मैं खुद भी यही पढ़ता हूं, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को आगे देखते हैं। तो दोस्तों जीके में अगर बात किया जाए तो दोस्तों जीके में इस एग्ज़ाम में देखा गया है कि ये 400 ठो जो टॉपिक है उसका वेटेज बहुत ही ज़्यादा है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ हिस्ट्री का ही बात करें तो 8 से लेके 10 प्रश्न हर शिफ्ट में आ रहा है। आप लोगों को अगर विश्वास नहीं है तो आपका मित्र कोई अगर एग्ज़ाम दे के आया है तो उसको फ़ोन करिए और पूछिए कि इतिहास से कितना प्रश्न आ रहा है। तो दोस्तों मैं रियली बता रहा हूँ, 8 से 10 प्रश्न आ रहा है। साथ ही जो ज्योग्राफी का है, ज्योग्राफी से कम से कम 6 से लेके 7 प्रश्न आ रहा है, ठीक है। और पॉलिटिक्स से भी दोस्तों 3 से 4 प्रश्न आ रहा है, इकोनॉमिक्स से भी 3 से 4 प्रश्न आ रहा है, ठीक है। दोस्तों फिर आप सोचेंगे कि क्या सिर्फ हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स से ही प्रश्न आ रहा है? नहीं, मैं उसके बाद भी बताऊंगा कि और क्या-क्या आपको पढ़ना है।
लेकिन मेन मकसद जो है दोस्तों कि आपको ज़्यादा स्कोर किसमें आएगा, किसमें कर पाएंगे, किसका वेटेज ज़्यादा है, वो बता रहा हूँ। सबसे ज़्यादा जो वेटेज है दोस्तों वो इतिहास का है, ज्योग्राफी का है, पॉलिटी का है और इकोनॉमिक्स का है। दोस्तों किस किस टॉपिक में पढ़ना है, इतिहास में आपको कौन सा वो टॉपिक पढ़ना है जिसमें आपका हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा ही, वो भी मैं बताऊंगा। दोस्तों चलते हैं आगे। दोस्तों उसके बाद आता है करंट अफेयर्स। बहुत लोगों के मन में ये संदेह होगा कि करंट अफेयर्स बहुत ज़्यादा ज़्यादा आ रहा है। नहीं दोस्तों, करंट अफेयर्स उतना ज़्यादा नहीं आ रहा है और आएगा भी नहीं, क्योंकि ये नॉन टेक्निकल पोस्ट है। इसमें जो जीके का पोर्शन होगा वो बहुत ही ज़्यादा होगा। इसलिए आप लोग करंट अफेयर्स पढ़िए, लेकिन उतना ज़्यादा ध्यान मत दीजिए। आप लोगों को सबसे ज़्यादा ध्यान देना है इस इसमें, हिस्ट्री में, ज्योग्राफी में, पॉलिटी में और इकोनॉमिक्स में। तो दोस्तों जो करंट अफेयर्स है वो 2019 का भी पूछा जा रहा है और 20 का भी पूछा जा रहा है, मतलब आप लोगों को दोनों ही पढ़ना है। दोस्तों मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आप पूरा जनवरी का उठाइए 2019 से और 2020 तक पूरा पढ़ते जाइए, पूरा मंथली से, ऐसा मत पढ़िए, इससे आपका टाइम वेस्ट होगा। तो दोस्तों आपको करना क्या होगा मैं वो भी बताऊंगा, आप लोग ध्यान से सिर्फ वीडियो को देखते जाइए। फिर दोस्तों इन्वायरमेंट का भी प्रश्न आ रहा है, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं है, एक से लेके दो प्रश्न हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है, तो उसको भी आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों वो भी किस बुक से कवर हो जाएगा मैं बताऊंगा, आप लोग ध्यान से देखते रहिएगा। दोस्तों इकोनो जो कंप्यूटर है, कंप्यूटर से भी दो से तीन प्रश्न आ रहा है, इसलिए उसको भी पढ़ना जरूरी है। और साइंस, दोस्तों बहुत लोग ने मतलब यूट्यूब में एक हवा बना दिया है कि साइंस पंद्रह पूछेगा, साइंस बीस पूछेगा। दोस्तों जो एग्ज़ाम दे के आया है उन लोगों से पूछिए कि साइंस कितना पूछ रहा है और कितना हार्ड पूछ रहा है। कुछ नहीं, जस्ट क्या पूछ रहा है मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों साइंस भी पूछ रहा है छः से लेके सात गो, तो इसको भी आप लोग मान सकते हैं, इसमें कवर कर सकते हैं, मतलब जीके में ही मान सकते हैं, साइंस कोई अलग से पूछा नहीं जा रहा है। तो दोस्तों आप लोग ध्यान से देखिए आप क्या क्या पढ़ना है। दोस्तों मैं पहले हिस्ट्री का बताता हूँ। दोस्तों हिस्ट्री में जो 28 तारीख से यानी आज तक जो एग्ज़ाम हुआ है 5 तारीख तक, उसमें सबसे ज़्यादा जो वेटेज है वो है संस्थापक का। संस्थापक से प्रश्न पूछा जा रहा है। उसके बाद युद्ध अभ्यास, युद्ध अभ्यास सॉरी दोस्तों युद्ध, दोस्तों आपसे पूछेगा पानीपत का युद्ध कब हुआ, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ, बलाई बताइए कि प्लासी का युद्ध कब हुआ, बक्सर का युद्ध हुआ। तो युद्ध वाला पोर्शन आपको बहुत ही डिटेल्स में पढ़ के जाना होगा। ऐसा नहीं कि किस साल हुआ, किसके बीच हुआ, कौन हारा, किस इसका नेतृत्व कौन किया, किस कारण से हुआ, वो भी थोड़ा पढ़ लीजिए। यानी आपको युद्ध जितना भी है उसको डिटेल्स में थोड़ा पढ़ के जाना होगा।
सेकंड बात आता है दोस्तों जो विद्रोह है, तो दोस्तों वो जो संताल विद्रोह कैसे हुआ, कोल विद्रोह कैसे हुआ, तो दोस्तों जो विद्रोह वाला पार्ट है वो भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आप आप सेट उठाइए 28 से 5 तारीख तक, आपको मिनिमम 4 से 5 प्रश्न मिलेगा। इसका मतलब ये है कि विद्रोह से भी प्रश्न पूछा जा रहा है, तो इसको भी आप लोग नज़रअंदाज मत कीजिए, एकदम पढ़ के जाइए ही। फिर दोस्तों नेक्स्ट है पुस्तक। दोस्तों ये पुस्तक अभी करंट का पुस्तक नहीं है, जो इतिहास का पुस्तक है। जैसे आप लोग इसे पूछेगा राजतरंगिनी, वो प्रश्न पूछ चुका है। आपसे पूछेगा पंचतंत्र का जो लेखक है वो कौन है, वो ऐसा वाला पूछेगा। आप पूछेगा अभिज्ञान शकुंतलाम, मतलब इतिहास का पूछ पूछेगा। तो वो वाला जो इतिहास का जो पुस्तक है वो उसको भी आप लोग जरूर करके जाइएगा। नेक्स्ट है दोस्तों कांग्रेस अधिवेशन। तो दोस्तों कांग्रेस अधिवेशन को एकदम पूरा हंड्रेड परसेंट इसको आप स्टार मार्क लगा लीजिए, एकदम पूरा करके ही जाना है। इसमें आपको पूछेगा कांग्रेस का पहला अधिवेशन कब हुआ, इसका संस्थापक कौन है, ये तो दोस्तों पूछा जा चुका है। 19 तारीख को आपको पूछा जा चुका है, 29 तारीख को आपको पूछा गया था कि कांग्रेस क्या संस्थापक कौन है। उससे पहले पूछा था कि कांग्रेस की स्थापना कब हुआ, और अभी 4 तारीख को पूछा कि कांग्रेस में पहली बार राष्ट्रगान कब गाया गया। तो दोस्तों इस तरह का सवाल आपसे गलत नहीं होगा अगर आप लोग कांग्रेस की अधिवेशन पढ़ के जाते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, दोस्तों ये जो टाइम पीरियड है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग अठारह से अठारह सौ पचासी से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक का टाइम पीरियड को ध्यान से पढ़ लेते हैं तो आपका हिस्ट्री में लगभग 90% स्कोर हो जाएगा। दोस्तों मैं दावे के साथ बता सकता हूँ, अगर ये वाला टाइम पीरियड पढ़ लेंगे तो आपका कोई भी प्रश्न गलत नहीं होगा। आप लोग फालतू का चीज़ मत पढ़िए क्योंकि एग्जाम में इसी से संबंधित प्रश्न आ रहा है। नेक्स्ट है दोस्तों दरबारी और समकालीन। तो दोस्तों दरबारी में कैसे पूछेगा, पूछेगा हरिसेन किसके दरबार में था, पूछेगा तानसेन किसके दरबार में था, उस टाइप के सवाल आ रहा है, तो इसलिए आपको ये भी पढ़ के जाना होगा। पूछेगा कालिदास किसके समकालीन था, उस तरह का सवाल आएगा दोस्तों, इसलिए आपको बहुत ही मतलब पूरा डीपली पढ़ के जाना होगा ये सबको भी। और नेक्स्ट है दोस्तों संधि, पूछ लेगा कि आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ था उसमें कौन सा संधि हुआ था, पहला कौन सा संधि, दूसरा कौन सा संधि। दोस्तों वो संधि को भी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए, ये भी सवाल में पूछा जा रहा है। नेक्स्ट है दोस्तों हम लोग बात करेंगे ज्योग्राफी का। दोस्तों ज्योग्राफी भी अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और दोस्तों ज्योग्राफी से जो इम्पोर्टेंट सवाल पूछा जा रहा है वो सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है नदियों से।
अभी हाल ही में पूछा गया था जो गोदावरी नदी है उसका उद्गम कहाँ पर है, नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ है। तो दोस्तों उस तरह का सवाल जितने भी नदियों से पूछा जा रहा है आप लोग हंड्रेड परसेंट सही कर पाएंगे अगर ये टॉपिक को ध्यान से पढ़ लेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों डैम। दोस्तों चार तारीख के पहला शिफ्ट में आप लोगों को अगर विश्वास नहीं हो रहा है तो चार तारीख के पहला शिफ्ट में आप लोग कोई अगर एग्जाम दे के आया है तो उससे पूछ लीजिए कि डैम से संबंधित सवाल पूछा जा रहा है कि नहीं। दोस्तों दो एक शिफ्ट में दो गो सवाल पूछा गया था, तो इसलिए आप लोग डैम को भी पढ़िएगा। नेक्स्ट है दोस्तों चोटी। दोस्तों हर शिफ्ट में एक ना एक चोटी पूछा जा रहा है। बोल रहा है कि सडेल पीक कहाँ पर स्थित है, वैसा पूछा गया। भारत का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा है, दक्षिण अमेरिका का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा है, एंडीज कहाँ का माउंटेन है, इस तरह का सवाल पूछा जा रहा है। मतलब इसको भी आप लोग पूरा करिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों मिट्टी। दोस्तों मिट्टी से किस तरह का सवाल पूछेगा, पूछेगा काली मिट्टी में कौन सा फसल उगाया जाता है, काली मिट्टी किस राज्य में सर्वाधिक है, जलोढ़ मिट्टी किस क्षेत्र में पाई जाता है। तो दोस्तों मिट्टी से भी बहुत ही अच्छा सवाल बनता है और बनेगा भी, तो इसलिए आप लोग को ये भी पढ़ के जाना होगा। और नेक्स्ट है दोस्तों वन्यजीव अभ्यारण्य। दोस्तों वन्यजीव अभ्यारण्य सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और नेक्स्ट है दोस्तों कृषि। कृषि में पूछेगा कि चावल उत्पादन में पहला राज्य कौन सा है, विश्व में भारत का स्थान कौन सा है, गेहूं उत्पादन में पहला स्थान कौन सा है, या फिर पूछ लेगा कि राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ है। तो उस तरह का सवाल दोस्तों जितने भी है वो कृषि से संबंधित है, आप इसको भी पूरा पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट दोस्तों जो है टॉपिक वो है पॉलिटिकल। दोस्तों पॉलिटी में सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है ये सब टॉपिक, आपको क्या क्या पढ़ना है दोस्तों। अधिनियम दोस्तों पूछेगा शिक्षा का अधिनियम जो आया था वो किस साल में आया था। फिर पूछेगा कोई भी एक्ट पूछेगा, आप जीएसटी को भी इसमें इंक्लूड कर सकते हैं, जीएसटी कौन सा बिल था, कौन सा एक्ट बना, मतलब कौन सा डेट में पास हुआ, जीएसटी कितने प्रकार का टैक्स होता है, तो उस तरह का पूरा सवाल दोस्तों अधिनियम में आ जाएगा। और नेक्स्ट है दोस्तों अनुच्छेद। आपसे पूछेगा कि चुनाव आयोग का वर्णन किस अनुच्छेद में है। फिर पूछेगा नीति आयोग, तो दोस्तों नीति आयोग कोई भी आर्टिकल में नहीं आता है। और तो दोस्तों आप लोग याद रखिएगा। फिर पूछेगा योजना आयोग, बहुत तरह का सवाल पूछ सकता है। आप लोग को पूछेगा कि मौलिक अधिकार, तो दोस्तों मौलिक अधिकार बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फिर है मौलिक कर्तव्य। नेक्स्ट है दोस्तों संशोधन। दोस्तों कल ही पूछा गया था कि पहला संविधान संशोधन कब हुआ था, तो मतलब संशोधन से सवाल बन रहा है, तो इसलिए आप लोग संशोधन वाला सवाल भी एकदम करके जाइएगा। नेक्स्ट है दोस्तों भाग और अनुसूची। दोस्तों इसको उतना ज़्यादा नहीं पढ़ना है आप लोग को, इतना घंटा घंटा भर आपको इसमें टाइम वेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं बताऊंगा दोस्तों कि कौन सा बुक में से आप लोग पढ़िए कि ज़्यादा टाइम बचा सकेंगे और ज़्यादा स्कोर भी होगा। नेक्स्ट है दोस्तों इकोनॉमिक्स का। दोस्तों इकोनॉमिक्स में जो सबसे ज़्यादा सवाल आ रहा है दोस्तों वो पंचवर्षीय योजना, आरबीआई। दोस्तों आरबीआई से जो रेट होता है, reverse repo rate, repo rate, जो बैंक का दर है, उस दर से सवाल ज़्यादा आ रहा है। तो दोस्तों इसमें आपको ये जो पांच टॉपिक है, इस पांच टॉपिक के ऊपर ही अपना कमांड बनाना है। तो दोस्तों ये जो बजट है और दोस्तों महारत्न कंपनी, दोस्तों आपसे पूछेगा कि कितना महारत्न कंपनी है, सेल के बारे में पूछ सकता है, भेल के बारे में पूछ सकता है, एनटीपीसी के बारे में पूछ सकता है। तो दोस्तों आप लोग पूरा ये सब जितना भी महारत्न कंपनी है उसके बारे में थोड़ा-थोड़ा पढ़ के जाइएगा, बहुत अच्छा होगा। दोस्तों अभी जैसे हाल ही में सेल का अध्यक्ष बनी है कौन, सोमा मंडल, तो उस तरह का सवाल भी इसमें पूछा जा सकता है। और जितने भी महारत्न जो सेल के अंदर कंपनी है, सेल जैसे राउरकेला, दुर्गापुर, उस तरह का सवाल भी यहाँ पर पूछा जा सकता है, किस देश के मतलब सहयोग से लगाया गया था, तो उसको भी आप इसमें ही इंक्लूड कर लीजिए और वो सब भी पढ़ डालिए एक बार। तो दोस्तों नेक्स्ट बात आता है कि कौन सा बुक से पढ़े। तो दोस्तों जो मैं खुद पढ़ता हूँ वो सबसे अगर अच्छा लगता है मेरे, मेरे को, तो वो है दोस्तों स्पीडी का बुक। दोस्तों स्पीडी का ये जो बुक है ये बहुत ही महत्वपूर्ण बुक है। दोस्तों इसमें आपको टॉपिक वाइज नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप ये बुक बहुत ही पतला सा है, आप लोग बुक खरीद सकते हैं और इस बुक का डेली अगर आप लोग 20 से 25 पेज को अगर पढ़ डालेंगे तो एग्जाम से पहले आप लोग कंप्लीट कर डालेंगे। और 20-25 पेज पढ़ने में आपको उतना ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक से डेढ़ घंटा के अंदर आप लोग पढ़ सकते हैं। आप लोग मार्किंग करते हुए चलिएगा और अगर आप लोग इसको पढ़ लेंगे दोस्तों तो 30 से ज़्यादा स्कोर हो जाएगा, मैं आप लोग को दावे के साथ बता सकता हूँ। दोस्तों आप लोग जब इसको पढ़ेंगे तो आप लोग देखेंगे कि यहीं से तो डायरेक्ट सवाल पूछा जा रहा है, तो ये बहुत ही अच्छा बुक है, आप लोग पढ़ सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपको करंट अफेयर्स का पढ़ना है तो दोस्तों करंट अफेयर्स में मेरे हिसाब से दोस्तों स्पीडी सबसे बेस्ट बुक है। अब बहुत सारा बुक आ गया है तो उसमें क्या कर सकते हैं दोस्तों, मार्केट में जितना पढ़ाई का सामान नहीं है उससे ज़्यादा भटकाऊ सामान है, तो इसलिए आप लोग को खुद ये सब सोच के ये करना होगा कि आप लोग को पढ़ना क्या है, आपको अपने से चुनना होगा। तो दोस्तों करंट अफेयर्स के लिए आप लोग स्पीडी का बुक देख सकते हैं, ये बेस्ट बुक है। फिर दोस्तों बात आती है, आप लोग सोचेंगे कि आपने जीके के ये के बारे में नहीं बताया, तो दोस्तों मैं इसके बारे में थोड़ा बता देता हूँ। तो, तो करंट अफेयर्स, तो दोस्तों करंट अफेयर्स में सबसे जो इम्पोर्टेंट सवाल बन रहा है वो दोस्तों नियुक्ति बन रहा है। नियुक्ति पूछा जा रहा है, जो इम्पोर्टेंट जो फेस्टिवल हुआ, कोई भी पर्व हुआ वो पूछा जा रहा है, कहाँ भी सम्मेलन हुआ वो पूछा जा रहा है, युद्ध अभ्यास दो एक पूछा जा रहा है। तो वो सब टॉपिक वाइज कीजिए, ऐसा नहीं है कि आप लोग जनवरी 2019 से लेकर दिसंबर 2020 तक रटते हुए रहेंगे, नहीं, टॉपिक वाइज कीजिए, आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। और दोस्तों मेरे हिसाब से मेरे हिसाब से दोस्तों यूट्यूब आप देखना बंद कर दीजिए, यूट्यूब देखेंगे तो आपका दिमाग भटकेगा। इससे अच्छा क्या है, आप लोग बुक उठाइए और बुक से पढ़िए। नेक्स्ट है दोस्तों इन्वायरमेंट। दोस्तों इन्वायरमेंट के लिए कोई आपको स्पेशली बुक नहीं पढ़ना है, उसी में स्पीडी में ही आपका कवर हो जाएगा। तो दोस्तों उसके बाद है दोस्तों कंप्यूटर। कंप्यूटर से दोस्तों जो सवाल आ रहा है वो इनपुट आउटपुट डिवाइस, मेमोरी से सवाल आ रहा है और लैंग्वेज से आ रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम से आ रहा है और कुछ हार्डवेयर डिवाइस भी पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों आपको अगर मोटा मोटी अगर समझना होगा तो आपको क्या पढ़ना होगा कंप्यूटर से, दोस्तों आपको कंप्यूटर से पढ़ना होगा जो लैंग्वेज, लैंग्वेज जो है वो सब लैंग्वेज पढ़ लीजिए कंप्यूटर का, और मेमोरी पढ़ लीजिए, मेमोरी पढ़ लीजिए। उसके बाद जो हार्डवेयर डिवाइस है वो डिवाइस थोड़ा पढ़ लीजिए, इनपुट आउटपुट पढ़ लीजिए और थोड़ा इंटरनेट के बारे में पढ़ लीजिए, ठीक है। इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि सिर्फ दो से तीन सवाल आ रहा है। फिर दोस्तों अगर आप लोग सोचेंगे कि साइंस के बारे में बताइए तो साइंस के बारे में भी थोड़ा मैं बताता हूँ। दोस्तों साइंस में अगर आपको स्कोर करना होगा तो अभी के टाइम में बहुत सारा चैनल है, लेकिन मैं दोस्तों आपको अगर रियलिटी बताऊं तो ज़्यादातर चैनल में आपको भटकाया जा रहा है, ये पढ़िए वो पढ़िए, ये न्यूमेरिकल कीजिए वो न्यूमेरिकल कीजिए। दोस्तों मैं आपको पूछ रहा हूँ, क्या अभी तक जितना भी 28 तारीख से 5 तारीख तक एग्ज़ाम हुआ है, क्या एक भी न्यूमेरिकल आया है एग्ज़ाम में? नहीं आया, क्योंकि ये दोस्तों नॉन टेक्निकल एग्ज़ाम है। हाँ पूछ सकता है लेकिन अभी तक नहीं आया है। आपको उसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप सिर्फ दोस्तों अगर आप लोग स्पीडी का ही बुक पढ़ते हैं जो साइंस वाला है, उससे भी आपका मार्क्स आ जाएगा, क्योंकि उस लेवल का प्रश्न पूछा नहीं जा रहा है, तो वहाँ से भी आप पढ़ेंगे तो आपका अच्छा से स्कोर कर पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी हेल्प मिला हो, और दोस्तों अगर आपको थोड़ा सा भी हेल्प मिला हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ताकि मैं जिस मकसद से बनाया हूँ उस मकसद में थोड़ा हद तक सहयोग हो सके। तो दोस्तों वीडियो यहीं तक था और वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। तो दोस्तों जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल वाले आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हम लोग जैसे ही वीडियो अपलोड करते हैं आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जा आए। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे।